Welcome everyone दोस्तों गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की तरफ से दो और सिलेक्शन लिस्ट आउट हुई हैं। जैसा कि हम बा, बात कर रहे हैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर की तरफ से ये न्यू सब्जेक्ट जो है इसमें सिलेक्शन लिस्ट निकली है for the engagement of on contract basis post of pharmacist under physically handicap category जो 500 बेडेड टेम्प्रेरी कोविड हॉस्पिटल बनाया गया है तो उसमें इनको लगाया जाएगा। On the base of merit जो ऑब्टेन हुई थी रिटन टेस्ट हुआ था nine of nine of June को हुआ था। तो इसमें जो सिक्सटी कैंडिडेट जो है उनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की गई फोर्टीन जून को और इसमें दो कैंडिडेट जिनको फिजिकली हैंडीकैप कैटेगरी में थे उनको शॉर्टलिस्ट किया गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, जिसमें पीरज़ादा इरफान बशीर और इरफान अहमद खान। और candidate name mister Ejaz Jalal son of Jalaluddin Bhat जो हैं, जिन्होंने सिक्योर किए थे सेवनटीन मार्क्स रिटन टेस्ट में represented for consideration under physical handy category में उनको लाया गया था। That disable person है physical hand issue by the district उनको बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट ने इशू किया था। इसके बाद जो है बेर ऑन the base जो उन्होंने हायर मार्क्स लिए थे रिटन टेस्ट में अदर दो जो फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट जैसे एजाज जलाल, ठीक है, और इन्हीं को देखते हुए जो डिसेबिलिटी है उनको भी स्टैंडिंग मेडिकल बोर्ड के सामने रखा गया है S M H hospital Srinagar में। बेरा जो पीरज ज़्यादा इरफान बशीर जो थे सन पर ज़्यादा बशीर अहमद जो है इन्होंने सिक्सटीन मार्क्स लिए थे रिटन टेस्ट में। Inform this office that Mister Ejaz Jalal son of Jalaluddin Bhat residence of Ganas Pattan does not possess the लेकिन इनके पास रिक्वायर्ड डिग्री जो डिसेबिलिटी की नहीं थी। तो इसके बाद जो मेंबर्स स्टैंडिंग बोर्ड है, उन्होंने आगे प्रोसेस चलाई। तो दोस्तों अपडेट यही है कि जो मिस्टर एजाज जलाल थे, उन्होंने सेवनटीन मार्क्स लिए थे बट उनकी जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट था वो जेन्युइन नहीं था मीन्स कि वो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नहीं माना गया उनको। और इसके बाद जो पीरज़ादा बशीर अहमद जो हैं, इरफान बशीर, इनके सिक्सटीन मार्क्स थे तो इनका तो सिलेक्शन लिस्ट कैंसिल हो गया। अब इनकी जगह पे पीरज़ादा बशीर अहमद मीन्स की पीरज़ादा इरफान बशीर जी को जिनकी फिजिकली हैंडीकैप कैटेगरी उनको सेलेक्ट किया जा रहा है और उनको फार्मासिस्ट लगाया जा रहा है। तो उनको तीन दिन का टाइम है तो आप जल्दी से वहाँ पे जाइए और अपनी सिलेक्शन लिस्ट लीजिए। तो दोस्तों, ये फोर्टीन का कल का अपडेट है। तो अगर हम एक और सिलेक्शन लिस्ट की बात करें तो दोस्तों एक और जो सिलेक्शन लिस्ट है, इसमें वेटिंग लिस्ट को ऑपरेट करने के लिए बोला गया है। तो ये पोस्ट है लैब टेक्नीशियन की। तो इसमें अगर बात करें दोस्तों सिलेक्शन एक कैंडिडेट की, जिसमें फ़रहत निशार खंडाई सन्ना निशार अहमद खंडे जो थे अनंतनाग के, इनकी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को अभी विदहेल्ड किया गया था, इनको टाइम दिया गया था। तो इसके बाद अभी जो वेटिंग लिस्ट को ऑपरेट करने के लिए जो बोला गया था तो इसमें इरशाद अहमद परे जो हैं, इनका नाम दिया हुआ है। तो आगे यही है कि अभी इरशाद मिस्टर इरशाद अहमद परे जो है, बशीर अहमद परे जो है, इनको लगाया जाएगा लैब टेक्नीशियन के लिए अंडर आरबीआई कैटेगरी जो न्यू फाइव हंड्रेड बेडेड हॉस्पिटल बनाया गया है खुनमू श्रीनगर में। तो इनको भी तीन दिन का टाइम दिया गया है तो आप भी जहाँ सिलेक्टेड कैंडिडेट जो है वो वेरिफिकेशन रोल अपनी करवाइए, ठीक है, करेक्टर की वेरिफिकेशन करवाइए और डॉक्यूमेंट की, और फिर आपको जो है मीन्स की आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। तो ये भी कल का अपडेट है। तो इसका मीन्स कि कल परसों मीन्स कि सत्रह तारीख तक आपके पास टाइम है तो आप जल्दी से ये अपनी वेरिफिकेशन करवाइए। दोस्तों इसकी पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। Thank you guys.